हलो फ्रेंड्स वेलकम बेक मैं चैनल दोस्तों आज हम बात करने वाले म्रदाविज्ञान जो एक रिकल्चर्स रिलेटेट एक बहुत इंपोर्टन टॉपिक है इससे हर एक कॉंपेटिशन एक्जाम में कॉस्चन आते रहते हैं तो देखते हैं दोस्तों पहला कॉस्चन पहल दाविज्ञान के पतातितामा कहा जाता है यह कॉस्चन मोश्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों इसको अच्छे से याद रखेगा नेक्स कॉस्चन देखते दोस्तों म्रदा में सिलिकान की आउसतन मात्रा प्रतिशत मात्रा हुती है ओप्चन आमार पास दिया है दोस्तों 27 म्रदा में सिलिकान की मांतरा 27% होती है यह question भी most important है दोस्तों पिछली बार की पिछली बार की इक्जाम में आ जोका है next question देखते हैं दोस्तों म्रदा सब्द लिया गया है option हमार पास है दोस्तों Greek, Latin, German या इन में से कोई नहीं तो इसका correct answer होगा दोस्तों Latin, म्रदा soil सब्द Latin word से लिया गया है next question देखते हैं दोस्तों यदि म्रदा का अध्यान, म्रदा को प्राक्रेतिक पिंड मान कर किया जाए तो इसे कहा जाता है option हमार पास है दोस्तों pedology, edafology, pedology तथा edafology दोनों इसे कोई नहीं तो इसका correct answer होगा दोस्तों यदि म्रदा को प्राक्रेतिक पिंड मान कर अध्यान किया जाए तो यह pedology के अंतरगत आता है तो म्रदा में यदि पवधों की व्रद्धी को plant growth को ध्यान में रखते हुए अध्यान किया जाए तो यह फिर edafology के अंतरगत आता है दोनों ही most important है Greek word, pedology तथा इडिपोलोजी सब्ध Greek word हते हैं Next question देखते हैं दोस्तों म्रदा में oxygen की प्रतिशत मात्रा होगी Option हमार पास दिया है दोस्तों 27 प्रतिशत, 46.46 प्रतिशत, 21 या 20 प्रतिशत इसका correct answer होगा दोस्तों 46.46 प्रतिशत, म्रदा में oxygen की मात्रा 40.46 प्रतिशत होती यह question most important है दोस्तों प्रत्तिग बार competition exam में repeat होते रहता है Next question दिया हुए दोस्तों प्रात्मिक खनीजों का आकार होता है 0.002 mm से कम जो दूतिए खनीज का करते हैं दोनों ही most important है दोनों को ही अच्छे सियाद रखेगा Next question देखते हैं दोस्तों माल्ट मोरेल नाइट अयस्क होता है option अमार पास दिया है दोस्तों सिलिकेट वर्ग, सल्फेट वर्ग, आक्साइड वर्ग के इन में से कोई नहीं तो इसका correct answer होगा दोस्तों माल्ट मोरेल नाइट, सिलिकेट वर्ग के अंतर गताता यह question most important है बहुत सारी confidence exam में आ चुका है next question देखते हैं दोस्तों निम्ण में से अगने चटान का उधारन है option अमार पास दिया ग्रेनाइट, रायलाइट, बेसाल्ट या उप्रोक्त सभी तो इसका correct answer होगा दोस्तों उप्रोक्त सभी यहाँ पर जितने भी दिये हुए है सभी अगने चटानों के उधारन होते है next question देखते हैं दोस्तों निम्ण में से अमली अगने चटान का उधारन है option अमार पास दिया रायलाइट, ग्रेनाइट, बेसाल्ट या उप्रोक्त में से कोई नहीं इसका correct answer होगा दोस्तों ग्रेनाइट, ग्रेनाइट जो होती है अमली अगने चटान का उधारन है यह question भी most important है बहुत सारे बार repeat हो चुगा है next question देखते हैं दोस्तों संग्मर्मर रुपांतरी चटान है option आमार पास दिया चूनापत्तर, बालुपत्तr, ग्रेनाइट या स्लेट पत्तर बालुपत्तर का रुपांतरी तुफ्त होता है ग्रेनाइट का स्लेट का नीश होता है यह चारू ही आच्छी से याद रखिएगा कोई भी पूछा जा सकता है नेक्सक्स कोशन देखते दोस्तों म्रदा में खनीच प्दार्थ की मात्रा प्रतिसद मात्रा होती है और यदि द्रविमान की द्रश्टी से पूछा जाय तो 75 परसेंट होता है ये भी याद रखियेगा दोस्तों next question दिया वुआ है दोस्तों, म्रदा में CO2 की मातरा प्रतिस्ट मातरा होती है option हमार पास दिया दोस्तों, 0.25 P, 0.3 प्रतिस प्रतिस्ट, 0.25 P, y, invers थे कोई नहीत इसका correct answer होगा दोस्तों, 0.25 प्रतिसाथ म्रदा में CO2 की मातरा होती है option हमार पास दिए दोस्तो 10 प्रतिसत 5 प्रतिसत 15 प्रतिसत या 29 प्रतिसत तो इसका correct answer होगा दोस्तो 5 प्रतिसत म्रदा में कार्बनिक पदार्थ की मातरा 5 प्रतिसत होती है यह question भी most important है बहुत सारी आवेवस्था को ब्रता संदोचना कहा जाता यह question भी most important है दोस्तो नेक्स देखते दोस्तों इनमें सिक क्रसी की दरष्टी से सरुत्तम इरदा संदोचना कुन सी होगी प्रिजमित इंहिसे कोई नहीं तो आध्र म्रधाओं के आधर के सलस्तर में पचित म्रदा सलज़ना पाई जाती है यह सबूंस इम्सेंस को अच्छे से जाद रखए गार नेकस्ड दिया वा है दोस्तों के अकार होता है आप सेlafdan पास दिया है दोस्तो 0.002 mm, 0.002 mm से कम या 0.002 mm इन में से कोई नहीं ते इसका correct answer होगा दोस्तो क्ले कानों काकर 0.002 mm से कम होता है यह question most important है दोस्तो यह प्रत्यक बाय कॉंपेटेंस एक्जाम में आते रहता है इसको अच्छे से याद रखिएगा दोस्तो next question देखते हैं द ऊस्तूल कणतों कहा जाता है दोस्तो next question दिया भाजों क्रशी यग्यम्रदा का कंणतों होता है और पास दिया है एक दसम्लों 3,3 g ग्राम प्रति घंसेंटीमेटर 2,650 g ग्राम प्रति घंसेंटीमेटर या नहीं से कोई नहीं तो इसका correct answer होगा दोस्तो क्रशी प्रकार की वीडियोस पाने के लिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए रथा वीडियो को लाइक कीजिए